हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Haryana CHO का पेपर। ये CHO का पेपर आज कंप्लीट हो चुका है और जिन्होंने जिन्होंने भी आज एग्जाम दिया उन सभी को CHO का पेपर कम और ये एम्स का पेपर ज़्यादा लग रहा है। जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है उन सभी को पता चल गया कि आज हम CHO नहीं एम्स का पेपर दे के आए हैं, क्योंकि पेपर का लेवल ही ऐसा ही था। बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस पूछे गए थे, जिन्होंने अच्छे से मेहनत कर रखी थी, अच्छे से तैयारी की थी, उन सभी का सिलेक्शन तो हो जाएगा। ज़्यादा कट ऑफ तो वैसे नहीं रहने वाली है, क्योंकि पेपर का लेवल जो है वो थोड़ा सा स्टैंडर्ड लेवल का था। तो दोस्तों यहाँ पर आज मैं आपको 50 क्वेश्चंस बताने वाला हूँ, सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बताऊंगा। 50 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करके हम 100 नंबर क्वेश्चंस तक चलेंगे और जो 50 से पहले के जो क्वेश्चंस बच गए उसमें जीके का भी है, कुछ मैथमेटिक्स का पोर्शन भी है, तो वो सभी सॉल्व करने के बाद आपको कल या परसों तक उसकी वीडियो भी मिल जाएगी। आज हम 50 क्वेश्चंस के आंसर्स डिस्कस करेंगे। आप सभी अपने पेपर से क्वेश्चंस के आंसर्स मैच कर लीजिए, कितने क्या क्वेश्चंस सही हो रहे हैं आपके, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए हम फटाफट से सभी क्वेश्चंस के आंसर्स देख लेते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर दबा लेना, ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट जल्दी से जल्दी मिलते रहे। और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो की लिंक शेयर ज़रूर कर देना। और जो भी एम्स की तैयारी कर रहे हैं वो इस पेपर को एक बार ज़रूर कंप्लीट याद कर लेना, क्योंकि ये पेपर जो है वो एम्स के लेवल का है। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये स्टैंडर्ड लेवल का ही पेपर है, तो इसमें एम्स में भी स्टैंडर्ड लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वैसे ही क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं। चलिए हम फटाफट से देख लेते हैं सभी क्वेश्चंस के आंसर्स जो 50 क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, 50 number question. As per the biomedical waste management principles, outdated medicines should be disposed in which of these bags? Questions वैसे ज़्यादा हार्ड नहीं थे, कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो बहुत ज़्यादा हार्ड थे, तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो आपको कंफ्यूज करने वाले भी थे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, BMW का एक क्वेश्चन है, बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट का एक क्वेश्चन है। आउटडेटेड मेडिसिन यानी कि जो एक्सपायर मेडिसिन है उनको आप कौन से टाइप के बैग के अंदर आप डिस्कार्ड करेंगे, डिस्पोज करेंगे। आपने BMW में अच्छे से पढ़ा होगा, जो भी साइटोटॉक्सिक ड्रग्स होती है, फिर एक्सपायर्ड डिस्कार्डेड जो ड्रग्स होती है उनको येलो टाइप के बैग में क्या करते हैं हम, डिस्कार्ड करते हैं। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट येलो। बाकी ऑप्शंस आप पढ़ते रहना साथ साथ, आपने क्या किया है वो तो आपको पता है, लेकिन आप हमें ये ज़रूर बता दीजिएगा आपके कितने क्या क्वेश्चंस सही हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, Among the following, uh, which is the safest mask for the ICU nurse during endotracheal suctioning in a mechanically ventilated patient having COVID-19 uh, COVID infection? यानी कि नर्स जो है वो मास्क लगा के क्या करेगी, एंडोट्रेकियल सक्शनिंग कर रही है, मैकेनिकल वेंटिलेटेड पे पेशेंट है और पेशेंट है कोविड का, यानी कि कोरोना उसको हो रखा है, कोरोना वायरस से वो सफ़र कर रहा है, कोविड उसको हो रखा है और वो मैकेनिकली वेंटिलेटेड पेशेंट है और उस पेशेंट का एंडोट्रेकियल सक्शनिंग कौन कर रही है, नर्स कर रही है। तो कौन सा वो मास्क है जो उस नर्स के लिए सेफेस्ट रहेगा उस आईसीयू के अंदर। दोस्तों यहाँ पे आपको आंसर करना था ऑप्शन सेकंड N95 mask, जो कि कोविड नाइन्टीन के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफेस्ट मास्क है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the proper technique for gravity tube feeding. इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, आगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जब बताऊंगा उसमें इसका आंसर बता दूंगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following IV fluids is isotonic solution. आपको यहाँ पे पूछा गया सिंपली कौन सा वो आईवी फ्लूइड है जिसको आइसोटोनिक सॉल्यूशन कहा जाता है, फिर आइसोटोनिक सॉल्यूशन का एग्जाम्पल है। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था option second Ringer's lactate, option second आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the client is complaint of shortness of breath, the bed is currently in flat position, in which position should be the nurse place the bed. एक पेशेंट है जो आपको कंप्लेन कर रहा है एसओबी यानी शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस लेने में उसको दिक्कत हो रही है। अब देखिए जो बेड है वो अभी करंटली, करंटली की बात हो रही है, जो बेड है वो करंटली किस में है, फ्लैट पोजीशन में है। उस पेशेंट को या फिर उस बेड को जो है आप कौन सी पोजीशन प्रोवाइड करेंगे जिससे कि पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की जो समस्या हो रही है वो कम हो सके। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट फाउलर पोजीशन। ये जिस पेपर, जिस स्टूडेंट का ये पेपर है उसने ट्रेंडलनबर्ग कर रखा है, कोई बात नहीं है, अपने को जो आंसर करना था वो करना था फाउलर पोजीशन। अगला क्वेश्चन देखिए, health promotion is best represented by which activity. कौन सी वो एक्टिविटी है जिससे हेल्थ प्रमोशन को हम बेस्ट यानी अच्छे से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बात हो रही है यहाँ पे हेल्थ प्रमोशन की, तो जो इम्यूनाइजेशन है वो तो लेवल ऑफ प्रिवेंशन में आपने पढ़ा होगा, और साथ ही प्रिवेंशन एक्सीडेंट इन होम। यहाँ पे जो आपको करेक्ट आंसर करना था वो करना था option C, preventing accident in home, यानी होम पे जो एक्सीडेंट्स है उनको प्रिवेंट करना, ये क्या है, हेल्थ प्रमोशन का बेस्ट रिप्रेजेंट करने वाला एक स्टेटमेंट है या एक्टिविटी है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the most common client position used for administer a cleansing enema. देखिए जो क्लेंजिंग एनिमा है, जब किसी पेशेंट को एडमिनिस्टर करते हैं, आप सभी को पता होगा एनिमा जब यूज करते हैं तो कौन सी पोजीशन उस पेशेंट को देनी चाहिए। सिंपली वही तो क्वेश्चन पूछा गया है, मोस्ट कॉमन पेशेंट को कौन सी आप पोजीशन एडमिनिस्टर करेंगे या फिर प्रोवाइड करेंगे जब आप किसी भी पेशेंट को एनिमा दे रहे हो। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था option D Sims left lateral position. जिन्होंने ऑप्शन डी किया उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, milk is a poor source of dash. इस बंदे ने किया कैल्शियम, तो इसका आंसर क्या हो गया, गलत हो गया। देखिए आपको यहाँ पे पूछा गया मिल्क में पुअर सोर्स, यानी मिल्क में कौन सा वो सबस्टांस है जो आपको यहाँ पे चार ऑप्शंस दे रखे हैं, इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो सबसे कम मात्रा में पाया जाता है। करेक्ट आंसर आपको करना था ऑप्शन बी आयरन।
आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन बी आयरन। दूध में या मिल्क में कैल्शियम तो फुल मात्रा में होता है, तो आपने जिसने भी कैल्शियम किया उसका आंसर गलत है, आयरन आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था। अगला क्वेश्चन देखिए, Mister X is to be administered with 200 ml of normal saline per hours using adult infusion set, how much should be the drop rate, 1 ml 20 drops। तो यहाँ पे ड्रग कैलकुलेशन का क्वेश्चन है, 200 ml NS आपको पर हावर एडमिनिस्टर करवानी है, पेशेंट आपके पास में है, एडल्ट इन्फ्यूजन सेट आपने यूज़ किया है, आपको बतानी है ड्रॉप रेट, आपको एक एम एल बीस ड्रॉप दे रखा है। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट 67। जिन्होंने ऑप्शन फर्स्ट किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, Dowry death is defined under section dash. जो डॉवरी डेथ है वो कौन से सेक्शन के अंडर डिफाइन की गई है? तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट 304 ए आईपीसी। जो आईपीसी जो धारा 304 ए है उसके अंदर डॉवरी डेथ को क्या किया गया है, डिफाइन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following test use to assess the visual acuity. Visual acuity को डिटेक्ट करने के लिए फिर असेस करने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं? दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन सेकंड स्नेलन चार्ट। जो स्नेलन चार्ट है वो यूज करते हैं विजुअल एक्यूटी को असेस करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, a patient with trigeminal neuralgia will demonstrate which of the following major complaints. Patient आपके पास में है ट्राइजेमिनल न्यूराल्जिया का, अब वो जो पेशेंट है ट्राइजेमिनल न्यूराल्जिया का वो कौन सी कंप्लेंट्स आपको बताएगा, मेजर कौन सी कंप्लेंट्स उस पेशेंट की होगी। दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट एक्सुराइटिंग इंटरमिटेंट प्रोक्सिमल फेशियल पेन। जो फेशियल पेन होगा उसकी यहाँ पे करेक्टरिस्टिक दे रखे हैं, फेशियल पेन कैसा होगा, इंटरमिटेंट प्रॉक्सिमल होगा, एक्सुराइशिएटिंग होगा। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट, ये ट्राइजेमिनल न्यूराल्जिया क्या है, फीचर है या फिर मेजर कंप्लेन है। अगला क्वेश्चन देखिए, all of the following are components of Apgar score except dash. सभी जो कंपोनेंट्स आपको यहाँ पे दे रखे हैं वो एपगार स्कोर के हैं, एक को छोड़कर। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था option C, option C blood pressure. जिन लोगों ने हार्ट रेट किया है उनका आंसर गलत है। वैसे पल्स रेट होता है, आपने पल्स रेट पढ़ा होगा अपगार में, पी का मतलब पल्स रेट, लेकिन जो हार्ट रेट और पल्स रेट एक ही बात है। अगर आपने हार्ट रेट कर दिया तो आपका आंसर गलत है। आपका जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे वो होगा ऑप्शन सी, ब्लड प्रेशर को अपगार स्कोर में इंक्लूड नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, आईसीडीएस यानी integrated child development services centred is run by. आपको यहाँ पे पूछा गया है जो आईसीडीएस सर्विसेज चल रही है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज चल रही है, ये किन की बदौलत चल रही है, फिर इनको कौन ऑर्गेनाइज करता है, चाहे आपका विलेज लेवल पे हो। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था option first A N M, auxiliary nurse जो मिडवाइफ होती है वो आईसीडीएस सेंटर को क्या करती है, रन करती है। अगला क्वेश्चन देखिए, Antidote for magnesium sulphate toxicity is, अगर मैग्नीशियम सल्फेट की टॉक्सिसिटी किसी पर्सन को हो जाए तो उस पर्सन को कौन से एंटीडोट आप एडमिनिस्टर करोगे, या फिर आपको ये बताना था कि जो मैग्नीशियम सल्फेट है उसकी टॉक्सिसिटी के लिए कौन से एंटीडोट यूज़ करते हैं। करेक्ट आंसर आपको करना था option first calcium gluconate. Magnesium sulphate M G S O four eclampsia की क्या है, ड्रग ऑफ चॉइस, यानी एक्लेम्सिया में जब M G S O four आप दोगे, मैग्नीशियम सल्फेट आप दोगे, अगर उसकी टॉक्सिसिटी उस महिला को हो जाए जिसको एक्लेम्सिया की कंडीशन डेवलप हो रखी थी, उसको आपने जब दिया है उसकी टॉक्सिसिटी हो जाए और उसके कुछ जो साइड इफेक्ट्स है टॉक्सिसिटी के वो अगर दिखने शुरू हो जाए तो उस महिला को कैल्शियम ग्लूकोनेट दे दीजिए ताकि इसके असर को क्या कर सको, कम कर सके। तो जो एंटीडोट है मैग्नीशियम सल्फेट की वो क्या है, कैल्शियम ग्लूकोनेट। अगला क्वेश्चन देखिए, rotating inject injection site when administering insulin prevents which of the following complications. Injection जो साइट होती है जहां पर आपने इंसुलिन एडमिनिस्टर किया है, रोटेटिंग इंजेक्शन साइट, बात हो रही है यहाँ पे इंजेक्शन साइट को आप क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, कहाँ पर, जहां पर आपने एडमिनिस्टर किया है इंसुलिन। ये आप जो रोटेशन कर रहे हैं इंजेक्शन साइट को, ये क्यों कर रहे हैं, prevent which of following complication, कौन से कॉम्प्लिकेशन को बचाने के लिए, कौन से कॉम्प्लिकेशन को प्रिवेंट करने के लिए आप ये काम कर रहे हैं। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था ऑप्शन सेकंड, इंसुलिन लिपोडिस्ट्रॉफी, जो लाइपोडिस्ट्रोफी है, इंसुलिन लाइपोडिस्ट्रोफी है, इसको प्रिवेंट करने के लिए, जो कॉम्प्लिकेशन है इसको प्रिवेंट करने के लिए रोटेटिंग इंजेक्शन साइट यूज करनी होती है जब आप इंसुलिन एडमिनिस्टर करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is the fight और फ्लाइट हार्मोन, कौन सा वो हार्मोन है जिसे फाइट फ्लाइट और फाइट हार्मोन कहा जाता है। एड्रेनलिन आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन सेकंड, जो लड़ने के लिए तैयार है, उड़ने के लिए तैयार है, है ना, फ्लाइट और फ्लाइट यानी कि लड़ भी रहा है, फाइट भी कर रहा है और फ्लाइट भी कर रहा है, उड़ भी रहा है। यानी उड़ने का मतलब वैसे नहीं है कि पेशेंट या फिर कोई भी पर्सन है जिसमें एड्रेनलिन अगर ज़्यादा सिक्रेट हो रहा है तो वो उड़ने लग जाएगा, नहीं, उड़ता नहीं है। फ्लाइट फ्लाइट का मतलब हो गया जब भी लड़ने की कोई भी ऐसी स्थिति पैदा होती है तो उसमें एनर्जी जो है वो एकदम से उत्पन्न हो जाती है ना, तो वो एड्रेनलिन हार्मोनल जो भी एड्रेनल हार्मोन है इसी की क्या है, करामात है। अगला क्वेश्चन देखिए, Kempner's rice fruit diet is prescribed for, very very important question, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आपने ये क्वेश्चन कभी सपने में भी नहीं देखा होगा, कभी आपने किसी बुक में भी नहीं देखा होगा, क्योंकि आप पढ़ते हो वहाँ से क्वेश्चंस ऐसे पेपर्स के अंदर ऐसे भी क्वेश्चंस डाले जाते हैं, 10 से 15 क्वेश्चंस जो आपको बिल्कुल भी नहीं आते हैं, जो आपको बिल्कुल भी नहीं आते हैं, और अगर आते भी है तो वो कन्फ्यूजियस वाले क्वेश्चंस होते हैं, यानी कन्फ्यूजन होता है कि ये करूँ कि ये करूँ, है ना, तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। देखिए यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन आपको पूछा गया है, जो कैम्पनर राइस फ्रूट डाइट है वो कौन सी डिजीज कंडीशन में प्रेस्क्राइब की जाती है। करेक्ट आंसर आपको करना था ऑप्शन फर्स्ट, हाइपरटेंशन।
हाइपरटेंशन जिन पर्सन्स को होता है उनको आप Kempner's rice fruit diet prescribe कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, health care provider had needle stick injury from a non HIV infected patient, he should be certainly start post exposure prophylaxis within how many hours of exposure. देखिए हेल्थ केयर प्रोवाइडर जो एचसीपी है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, उसको क्या हुआ है, नीडल स्टिक इंजरी हुई है, नीडल स्टिक इंजरी हुई है from a non HIV infected patient. और जो पेशेंट था उसको क्या हो रखा था, एचआईवी इन्फेक्शन हो रखा था, पेशेंट को एचआईवी इन्फेक्शन हो रखा है और जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है उसको नीडल स्टिक इंजरी हुई है। अब देखिए यहाँ पे जो पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस है इसको मतलब मिनिमाइज करने के लिए या फिर जो एचआईवी इन्फेक्शन से जो पीड़ित पर्सन था इसकी वजह से जो नीडल स्टिक इंजरी हुई है, ताकि आपको एचआईवी का इन्फेक्शन ना हो, इसलिए जो जो भी इसके पोस्ट एक्सपोजर जो प्रोफाइलेक्सिस यूज़ करते हैं वो कितनी घंटे के अंदर अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन या फिर जो भी एंटीबॉडीज होती है वो लगानी होती है। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था ऑप्शन फर्स्ट 72 आवर्स, यानी एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी उसका इलाज करना चाहिए। लेकिन 72 आवर्स से पहले पहले जब भी नीडल स्टिक इंजरी हो, पेशेंट एचआईवी का हो और उसके बाद मतलब आपको पता है कि पेशेंट एचआईवी का है और नीडल स्टिक इंजरी हो गई, तो पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस उससे बचाने के लिए, इस एचआईवी से बचाने के लिए जो ट्रीटमेंट करना होता है वो विद इन 72 आवर्स करना होता है, बहत्तर घंटे के अंदर अंदर करना होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, Standard precaution are used dash, जो स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस है वो किस में यूज करते हैं, डैश यहाँ पे दे रखा है। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था फॉर ऑल पेशेंट्स, सभी पेशेंट्स के लिए क्या करते हैं हम स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस करते हैं। ऐसा नहीं है किसी को एचआईवी हो रखा है या फिर किसी को कोरोना हो रखा है उनके लिए तो आप प्रिकॉशंस यूज़ कर रहे हैं, हैंड वॉशिंग वगैरह भी प्रॉपर कर रहे हैं, और बाकी जो आ गए जैसे आप समझ लीजिए किसी को आप इंजेक्शन लगा रहे हैं, आपने हैंड वॉशिंग की नहीं और ऐसे आप लगा गए, तो मतलब आपको क्या करना है, जो स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस है वो सभी पेशेंट्स के लिए करना होता है। बाकी जैसे यहाँ पे इसने कर रखा है for all patients except those in protective isolation, जो आइसोलेशन में प्रोटेक्टिव है उनको छोड़कर बाकी सभी को, ऐसा नहीं है, सभी पेशेंट्स के लिए स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस यूज करना होता है। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, the difference between apical and radial pulse is, जो एपिकल और रेडियल पल्स है इसके बीच का जो डिफरेंस है उसे क्या कहते हैं, ये तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी जा चुका है। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था ऑप्शन फर्स्ट पल्स डेफिसिट, इसने क्या ऑप्शन बी इसका गलत है, यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट पल्स डेफिसिट। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following solution is recommended for oral care. Oral care के लिए कौन सा सॉल्यूशन रिकमेंड करते हैं या फिर कौन सा सॉल्यूशन है जिसको यूज करते हैं ओरल केयर के लिए। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था ऑप्शन सी 2% क्लोरहेक्सिडिन। वैसे 0.2% क्लोरहेक्सिडिन यूज करते हैं बट यहाँ पे क्लोरहेक्सिडिन टू टू परसेंट दे रखा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Shakir tape is used for measuring. यहाँ पे वैसे ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस तो नहीं थे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे, 20 से 30 क्वेश्चंस ऐसे भी थे जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करने वाले थे, या फिर 5-10 क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे जो आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहे होंगे। यहाँ पे देखिए जो साकेर टेप है उसका यूज़ आपको पूछा गया है कि जो साकेर टेप है वो इससे क्या मेजर करते हैं। करेक्ट आंसर आपको करना था option C, mid upper arm circumference, जो एम यू ए सी है इसको मेजर करने के लिए साकेर टेप यूज़ करते हैं। और साकेर टेप मेनली जब बच्चों में हम मेजरमेंट करते हैं M U A C, M U A C क्यों चेक करते हैं? ताकि बच्चों में माल न्यूट्रिशन की जो कंडीशन है उसको डिटेक्ट कर सके, उसको असेस कर सके, इसलिए साकेर टेप यूज़ करते हैं M U S C check करने के लिए और M U S C malnutrition को डिटेक्ट करने के लिए, असेस करने के लिए चेक करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, टॉर्च इन्फेक्शन इंडिकेट्स। आपको यहाँ पे टॉर्च की फुल फॉर्म पूछी गई है, जो टॉर्च इन्फेक्शन है वो किसको इंडिकेट कर रहा है। देखिए यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट, ऑप्शन फर्स्ट। देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आंसर करना था। यहाँ पे क्या दे रखा है, टॉक्स, टॉक्सोप्लाज्मा, टॉक्सोप्लाज्मा हो गया, अदर एजेंट्स हो गया, साथ ही जर्मन मीजल्स, जर्मन मीजल्स को क्या बोलते हैं, रूबेला, साइटोमेगालो वायरस, साथ ही हर्पज, हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option first, toxoplasma, other agents, German measles, cytomegalovirus, herpes simplex virus. ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। एक होता है रूबियोला, एक होता है रूबेला, एक तो होता है रूबियोला, एक होता है रूबेला। तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, Crowning is defined as, crowning किसे कहते हैं, यहाँ पे सिंपली पूछा गया, करेक्ट आंसर आपको करना था option second, when fetal head and shoulder are visible at pelvic floor. Pelvic floor पे जब हेड और शोल्डर्स जो है फिटस के वो अगर दिखाई देना शुरू कर दे तो वो क्या कहलाती है, क्राउनिंग। अगला क्वेश्चन देखिए, in females the onset of puberty is first marked by, जो भी फीमेल्स हैं उनमें प्यूबर्टी का फर्स्ट साइन क्या होता है, यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन सेकंड, थिलार्की। मिनार्की जो है वो आपका सेकंड है, फर्स्ट जो है वो क्या है, थिलार्की। थिलार्की का मतलब है जो ब्रेस्ट है उनका डेवलपमेंट होना, ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होना क्या कहलाता है, थिलार्की। और सबसे पहले यही जो है, यही साइन जो है वो फीमेल्स के अंदर प्यूबर्टी का फर्स्ट साइन होता है। Then menarche होता है, उसके बाद प्यूबार्की, एडिनार्की, ये सब बाद में होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is correct about the measurement of the uterus fundal height at various stage stages of gestation in pregnant women. यहाँ पे आपको पूछा गया है कौन सा एक मेजरमेंट सही है, करेक्ट पूछा गया है, यानी सही कौन सा मेजरमेंट है यूट्रस फंडल हाइट के रिगार्डिंग। जब प्रेग्नेंट वुमन होती है उसमें यूट्रस की जो हाइट है, यानी यूट्रस के फंडस की जो हाइट है वो अलग अलग स्टेज पे आपने पढ़ी होगी फंडल हाइट वगैरह, तो वो आपको एक बतानी है कौन सी एक सही है। यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था option fourth, at 36 week it felt at lower part of sternum. जो जीपी स्टर्नम होता है, पता है आपको जीपी स्टर्नम, जीपी स्टर्नम के जस्ट लोअर पार्ट में 36 वीक पे जो फंडस की हाइट है वो टच कर जाती है। फंडस की हाइट 36 वीक पे कहाँ पे होती है? लोअर पार्ट ऑफ स्टर्नम पे। तो ये आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, Oxytocin is useful for. Simply question पूछा गया कि जो ऑक्सीटोसिन है वो किसमें यूजफुल होता है। करेक्ट आंसर आपको करना था option first, induction of labour के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, a nurse suspects that the six month old infant has cystic fibrosis, which of the following test would confirm that diagnosis. ये वैसे एम्स वाले क्वेश्चन है, सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी जो भी आगामी एग्जाम्स होगी उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से याद कर लेना। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पहले भी दो तीन बार पूछा जा चुका है और अब की बार पहली बार सीएचओ का ऐसा पेपर आया हरियाणा में जो एम्स के लेवल का, यानी स्टैंडर्ड टाइप का ये पेपर है। देखिए पिछली बार जो पेपर था उसमें जो आपका बीपीसी सीएचएन का कोर्स होता है उससे थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट यानी तीस से पैंतीस परसेंट सिलेबस जो है वो बीपीसी सीएचएन से डाला गया था और ज़्यादा कोई पेपर का लेवल टफ नहीं था। बट इस बार जो है सभी क्वेश्चंस स्टैंडर्ड लेवल के हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, प्लीज़ दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है आप वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर ले। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, नर्स सस्पेक्ट दैट एक छः महीने का बच्चा है जिसको सिस्टिक फाइब्रोसिस हो गया और सिस्टिक फाइब्रोसिस को डिटेक्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट या फिर इसको डायग्नोस करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है। करेक्ट आंसर आपको करना था option C, sweat chloride test. जो स्वेट क्लोराइड टेस्ट है वो सिस्टिक फाइब्रोसिस को डायग्नोस करने के लिए यूज लिया जाता है। ऑप्शन साथ साथ पढ़ने पढ़ते रहना। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following vaccination are given to newborn immediately after birth. जैसे बच्चे का जन्म होता है उसके जन्म के बाद, जैसे बच्चे का जन्म होता है उसके बाद उसको वैक्सीन्स वगैरह लगती है। अब आपको ये पूछा गया कौन कौन सी वो वैक्सीन्स है एट बर्थ पे आप उस बच्चे को लगाओगे। दोस्तों यहाँ पे इस बंदे ने आंसर किया है ओपीवी, बीसीजी, हेपेटाइटिस ए, यानी इसको ये तो पता था कि ओपीवी लगती है एट बर्थ पे, बीसीजी भी लगती है, लेकिन इसको ये नहीं पता था कि हेपेटाइटिस बी लगती है कि ए लगती है, इसलिए इस बंदे का आंसर गलत हो गया। यहाँ पे तीनों ऑप्शंस गलत है, जो आपका करेक्ट आंसर था वो कौन सा था, option first, OPV, hepatitis B and BCG. At birth पे बीसीजी लगती है, हेपेटाइटिस बी लगती है और ओपीवी भी लगती है। ओके, तो ये जो तीनों वैक्सीन है वो एट बर्थ पे लगने वाली है, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the ideal temperature to store DPT vaccine. जो डीपीटी वैक्सीन है उसको स्टोर करने के लिए आइडियली कितना टेम्परेचर चाहिए होता है, कितने टेम्परेचर पे इसको स्टोर किया जाता है। करेक्ट आंसर आपको करना था option second, two to eight degree centigrade. अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रोथ चार्ट और road to health is visible display of.
जो ग्रोथ चार्ट है या फिर रोड टू हेल्थ जो चार्ट है ये विजिबली किसको डिस्प्ले करता है? करेक्ट आंसर आपको करना था option D, weight for age. Weight for age, age के अकॉर्डिंग वेट बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है उसको डिटेक्ट करने के लिए हम रोड टू हेल्थ या फिर ग्रोथ चार्ट जो है वो यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following produce antibodies, कौन निम्नलिखित में से कौन जो है वो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है? ये तो आप सभी को पता है बी लिम्फोसाइट, जो बी लिम्फोसाइट है वो क्या करते हैं, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने का काम करती है। अगला क्वेश्चन देखिए, कुन कुनका is a disease related to, ये डिजीज कंडीशन आपने पहली बार सुनी होगी दोस्तों। ये जो कुन कुन का डिजीज कंडीशन है ये मोस्टली बच्चों में देखने को मिलती है, जो नियोनेट्स होते हैं उनमें देखने को मिलती है। ये आपको पूछा गया ये जो डिजीज कंडीशन है किससे रिलेटेड है, आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन सेकंड आई, आंख की ये डिजीज कंडीशन है और ये मोस्टली नियोनेट्स के अंदर देखने को मिलती है। आगे कभी भी फ्यूचर में क्वेश्चन पूछे कि जो कुन कुन का है वो कौन सी डिजीज कंडीशन है या फिर कौन से पार्ट से रिलेटेड है और ये मोस्टली किन में देखने को मिलती है, तो आपको बता देना है कि ये नियोनेट्स में मोस्टली देखने को मिलती है और आंख की ये डिजीज कंडीशन है। अगला क्वेश्चन देखिए, in lead poisoning the Burton Burton's line appears as. Lead poisoning जब होती है तो उसमें बुर्टन लाइंस बन जाती है। कौन सी लाइन? बुर्टन्स लाइन। अब आपको ये पूछा गया बुर्टन लाइंस जो अपीयर होती है इसका मतलब क्या है, बुर्टन लाइंस का मतलब क्या है? यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था option first, bluish purple line on gums, यानी गम्स के ऊपर जो आपके मसूड़े हैं वहां पे ब्लूइश पर्पल लाइन बन जाएगी, जिसको हम क्या बोलते हैं, बुर्टन्स लाइन बोलते हैं। और ये जो बुर्टन लाइंस है ये लेड पॉइजनिंग के अंदर मोस्टली देखने को मिलती है। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, लेड पॉइजनिंग की वजह से बुर्टन लाइन्स बनती है और बुर्टन लाइन्स का मतलब होता है bluish purple line on the gums. यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, deficiency of vitamin B twelve causes dash. Vitamin B twelve की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज कंडीशन होगी? ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, पर्नीशियस एनीमिया, छठवीं से लेकर आप पढ़ते आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, Richa mother of seven months old infant is concerned about motor skills development of her child. Nurse should explain that the activity infant is most likely to do at his age is. देखिए रिचा एक महिला का नाम है और उसके बच्चे की एज जो है वो सात महीने की हो चुकी है, मतलब सात महीने का उसके बच्चा है और वो महिला क्या करती है, उसकी बच्चे की मोटर स्किल्स या फिर डेवलपमेंट के बारे में नर्स को पूछती है। अब नर्स उसको बताएगी कौन सी एक्टिविटी वो बच्चा करेगा, मतलब सात महीने का बच्चा हो चुका है तो कौन सी वो एक्टिविटी कर सकता है। और रिचा जो उसकी माँ है वो पूछ रही है अपने बच्चे के बारे में कि मेरा बच्चा सात महीने का हो गया है तो कौन सी एक्टिविटी करना चाहिए। तो ये आपको पूछ सकती है, कोई भी पूछ सकती है, कोई ज़रूरी नहीं कि ये रिचा ही पूछे, कोई भी महिला आपको आके पूछ सकती है। As a community health officer जब आप एच डब्ल्यू सी पे पोस्टेड हो जाओगे तो वहाँ पे कोई भी आकर आपको पूछ सकता है कि मेरा बच्चा सात महीने का हो गया है, वो चल नहीं रहा है, फिर नहीं रहा है, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, आठ महीने का हो गया है, तो कुछ भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो करेक्ट आंसर करना था वो क्या करना था, option D, sit alone using the hands for support. यानी जो बच्चा है वो खुद बैठ सकता है, सात महीने का हो गया है तो बच्चा खुद बैठ सकता है, वो अपने हाथों के सहारे, विथ हैंड सपोर्ट्स, मतलब हाथों के सहारे वो खुद बैठना सीख जाएगा, मतलब खुद बैठने लायक हो जाएगा सात महीने का जब हो जाएगा। ओके, ये बात उस महिला को बतानी है। अगला क्वेश्चन देखिए, Cracked pot sounds on percussion over hydrocephalus baby is called as. यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। ये मोस्टली सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स जब भी होती है, सेंट्रल लेवल की जो एग्जाम्स होती है उनमें मोस्टली ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसीलिए मैंने आपको कहा ये स्टैंडर्ड लेवल का पेपर है, एम्स का ये पेपर है, सीएचओ का पेपर नहीं है, ये एम्स का पेपर है, एक तरह से पूरा का पूरा एम्स का पेपर है। देखिए आपको यहाँ पे पूछा गया क्रैक्ड पॉट साउंड, जब आप परकशन आप करेंगे हाइड्रोसिफेलस बेबी का तो आपको क्रैक्ड पॉट साउंड सुनाई देगी। ये किसको इंडिकेट करती है, या फिर इस साउंड को क्या कहते हैं, या फिर इस साइन को क्या कहते हैं। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन डी मैक्विनी साइन। कौन सा साइन? मैक्विनी साइन। होमांस साइन जो है वो डीवीटी, डीप वेन थ्रोम्बोसिस में देखने को मिलता है। कर्निंग साइन जो है वो मेनिंजाइटिस में होता है। चैडविक साइन जो है वो प्रेगनेंसी के दौरान देखने को मिलता है। आगे देखिए अगला question, which of the following is false about weight gain in zero to five years old children. Zero से लेकर यानी बर्थ से लेकर पाँच साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें वेट गेन को लेकर एक यहाँ पे जो स्टेटमेंट दिया गया वो कौन सा है, मतलब गलत स्टेटमेंट आपको दिया गया है तो कौन सा है गलत स्टेटमेंट आपको चूज करना था। यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था option second, their weight should be four times the birth weight by one year. एक साल में बच्चे का वेट जो है वो चार गुना बढ़ जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। छः महीने में दो गुना होता है, एक साल में तीन गुना हो सकता है, लेकिन चार गुना नहीं होता है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following guideline is true about integrated management of sick children aged below two months. आपको यहाँ पे बताना है दो महीने से कम का बच्चा है उसके लिए आप क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट कर रहे हैं, और उस मैनेजमेंट के रिगार्डिंग यहाँ पे चार गाइडलाइन दी गई, उनमें से एक गाइडलाइन क्या है, सही है, ट्रू है, तो वो ट्रू गाइडलाइन कौन सी है। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था option C, jaundice appearing in a baby after 24 hours of age and palm or sole not yellow should indicate home care. बच्चे को जॉन्डिस हुआ है, क्या हुआ है, बच्चे को जॉन्डिस हुआ है जन्म के 24 घंटे के बाद में बच्चे को जॉन्डिस हो चुका है। पाम और जो सोल है वो उनमें किसी भी प्रकार की येलो या फिर येलोनेस बिल्कुल भी नहीं है, तो ये इंडिकेट करता है कि उनको आप होम केयर दे सकते हैं। ये क्या है, एक सही स्टेटमेंट है, सही लाइन है। इन, जो इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट आप कर रहे हैं दो महीने से कम के बच्चे का, उनके लिए ये एक क्या है, सही गाइडलाइन है। तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखिए, nerve involve in Bell's palsy is. Bell's palsy में कौन सी नर्व इन्वॉल्व होती है? अभी यूपीपीएससी की एग्जाम में एग्जैक्ट ऐसा का ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था ऑप्शन फर्स्ट फेशियल नर्व। मैंने आपको सभी क्वेश्चंस के अच्छे से आंसर्स बताए थे, फिर भी आपने ट्राइजेमिनल नर्व किया है तो आपका आंसर गलत है। दोस्तों फेशियल नर्व यानी कि सेवन्थ क्रेनियल नर्व, जो सेवन्थ क्रेनियल नर्व है उसमें डिफेक्ट होने की वजह से बेल्स पाल्सी जो है वो डेवलप होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the BMI of a male whose height is twenty sorry seventy two K G and height is one sixty centimetre. देखिए बीएमआई आपको निकालनी थी, आपको यहाँ पे हाइट और वेट दे रखा है। बीएमआई का फॉर्मूला होता है वेट अपॉन हाइट, ये तो आप सभी को पता है वेट अपॉन हाइट होता है, लेकिन ये भी आपको पता होना चाहिए वेट केजी में होना चाहिए और जो हाइट है वो मीटर स्क्वायर में होनी चाहिए, मतलब मीटर में होनी चाहिए। यहाँ पे आपको सेंटीमीटर में दे रखी थी। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना था, पहले इनको मीटर में चेंज करना था। मैं आपको सिंपली बता देता हूँ, कैलकुलेशन आप कर लेना, बिल्कुल एग्जैक्ट आपके आंसर आ जाएंगे। जो 160 है, 160 सेंटीमीटर है, इसको आप जब मीटर में चेंज करोगे तो 1.6 मीटर हो जाएगा, है ना, सही ना। तो 1.6 मीटर को आप स्क्वायर कर दीजिए तो 2.56 के समथिंग आ जाएगा। मतलब मैंने आपको क्या कहा, हाँ, वेट अपॉन हाइट स्क्वायर, और जो हाइट स्क्वायर है वो मीटर में है और वेट है वो केजी में है, तो वेट तो आपको केजी में दे रखा है, लेकिन ये हाइट जो है वो सेंटीमीटर में है, इसको पहले मीटर में आपको चेंज करना पड़ेगा। अब देखिए 72 को जब आप 2.56 से डिवाइड करोगे तो 28.17 कुछ इस प्रकार से आएगा। तो मतलब वन ट्वेंटी एट पॉइंट वन सेवन है। अगर ये फाइव पॉइंट कुछ होता, फाइव से अबो होता तो ये ट्वेंटी नाइन में वैल्यू हो जाती, लेकिन यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है ट्वेंटी एट। दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी ट्वेंटी एट। अगला क्वेश्चन देखिए, classical conditioning theory was the applied in behaviour therapy was described by. जो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी आपने साइकोलॉजी के अंदर पढ़ी होगी, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी, ये जो है ये बिहेवियर थेरेपी की एक थ्योरी है, यानी बिहेवियर पे अप्लाई ये थ्योरी है। इस थ्योरी को किसने डिस्क्राइब किया था, कौन से वो साइंटिस्ट है जिन्होंने क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी के बारे में बताया था। करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे करना था ऑप्शन सेकंड, इवान पावलो। जो इवान पावलो है उन्होंने बताया था क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, bleaching powder needed to disinfect one thousand litres of water is. एक हज़ार लीटर को अगर आपको डिसइंफेक्ट करना है तो कितना ब्लीचिंग पाउडर आपको चाहिए होगा, कितने ब्लीचिंग पाउडर की ज़रूरत आपको होगी अगर आपको एक हज़ार लीटर पानी को क्या करना है, डिसइंफेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन बी फाइव ग्राम। कितना, फाइव ग्राम। अगर बीस लीटर सॉरी पच्चीस लीटर अगर पानी की बात करें, पच्चीस लीटर अगर पानी की बात करें तो आपको फिर two point sorry two point five नहीं, पच्चीस लीटर, पच्चीस लीटर में शायद जीरो पॉइंट फाइव जो है ग्राम जो है ब्लीचिंग पाउडर की ज़रूरत होती है। यहाँ पर आपको पूछा गया है कि एक हज़ार लीटर पानी को अगर आप डिसइंफेक्ट कर रहे हैं तो कितने क्या ब्लीचिंग पाउडर की ज़रूरत होगी। करेक्ट आंसर आपको करना ऑप्शन सेकंड फाइव ग्राम। अगला क्वेश्चन देखिए, point prevalence of a disease is defined by.
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पॉइंट प्रिविलेंस, पॉइंट प्रिविलेंस की डेफिनेशन आपको पूछी गई है। पॉइंट प्रिविलेंस जो है वो बताना आपको किसे कहते हैं पॉइंट प्रिविलेंस। दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था option D, number of current cases at a specified point of time in a given population. Point prevalence का मतलब है नंबर ऑफ करंट केसेज, जो अभी भी नए केसेज आ रहे हैं, करंट जो केसेज आ रहे हैं स्पेसिफाइड पॉइंट ऑफ टाइम के अंदर और एक पर्टिकुलर जो गिवन पॉपुलेशन है उसके अंदर, इसको बोलते हैं पॉइंट प्रिविलेंस। आपका डी जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, sum of the deviation of the variable values three four six seven eight fourteen from their mean is. आपको यहाँ पे अलग अलग वैल्यूज दे रखी है तीन चार छः सात आठ चौदह, इनका आपको मीन बताना है, इनका आपको क्या बताना है, मीन बताना है। यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन डी सेवन। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following hepatitis is transmitted by faeco oral route. Faeco oral route से कौन से टाइप का हेपेटाइटिस ट्रांसमिट ट्रांसमिट होता है, कौन से टाइप का जो हेपेटाइटिस है वो मतलब पर्सन्स को इफेक्ट करता है, अफेक्ट करता है फिको ओरल रूट से। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन डी हेपेटाइटिस ई। मैंने आपको पहले भी बताया था हेपेटाइटिस ए और जो ई है इनका जो रूट है वो कौन सा होता है, फिको ओरल रूट, यानी कि ये जब भी किसी पर्सन को होंगे तो फिको ओरल रूट की वजह से ही होंगे। तो दोस्तों ध्यान रखना हेपेटाइटिस ई एंड ए दोनों क्या है, फिको ओरल रूट से होने वाली डिजीज कंडीशन है। इसने हेपेटाइटिस बी कर दिया तो इसका आंसर गलत है। अगला क्वेश्चन देखिए, Early ambulation in post operative period prevents which complication. Early ambulation post operative period, बात हो रही है यहाँ पे पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड की। अर्ली एम्बुलेट आप कर रहे हैं यानी कौन से कॉम्प्लिकेशन से बचाने के लिए आप अर्ली एम्बुलेशन कर रहे हैं। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था option D, option B, sorry option B deep vein thrombosis, DVT से बचाने के लिए, डीवीटी से प्रिवेंट करने के लिए, डीवीटी के कॉम्प्लिकेशन से प्रिवेंट करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, अर्ली एम्बुलेशन। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, Rovsing sign is a positive in, यानी रॉवजिंग साइन जो है वो कौन सी कंडीशन में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन सी अपेंडिसाइटिस। अगला क्वेश्चन देखिए, patient has the following ABG results, pH 7.25, PaCO2 50 mm Hg, HCO3 30 mmol per litre, this is suggestive of. आपको यहाँ पे एबीजी एनालिसिस से क्वेश्चन पूछा गया है, यानी ये जो पेपर बनाया गया ना ये पूरा का पूरा एम्स बेसिस का ही पेपर है, बस इसमें इमेज बेस्ड क्वेश्चंस नहीं डाले, बाकी तो पूरा का पूरा एम्स बेस का ही पेपर है। देखिए यहाँ पे आपको एबीजी रिजल्ट्स दे रखे हैं, पीएच सात पॉइंट पच्चीस है, PaCO2 पचास एम एम एच जी है, HCO3 तीस एम मोल पर लीटर है। अब आपको ये बताना था कि कौन सी एबीजी वैल्यू यहाँ पे होगी या फिर कौन सा एबीजी टेस्ट है। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना था option second, respiratory acidosis compensated. Compensated क्यों होगा, seven point two five, seven point two five जो पीएच है वो क्या है, नॉर्मल पीएच है, तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है option second respiratory acidosis compensated. अगला क्वेश्चन देखिए, सॉरी यहाँ पे रेस्पिरेटरी एसिडोसिस तो होगा बट 7.35 टू 7.45 ये क्या होती है, नॉर्मल पीएच होती है। 7.5 टू, सॉरी यहाँ स्किप हो गया, एक मिनट एक मिनट, देखिए यहाँ पे जो 7.5 है यानी 7.35, आपने एबीजी एनालिसिस के अंदर पढ़ा होगा 7.35 टू 7.45, ये क्या है, नॉर्मल पीएच होती है। यहाँ पे है लेस देन यानी कि 7.35 से क्या है, कम है, तो यानी रेस्पिरेटरी एसिडोसिस तो हो रखा है लेकिन ये क्या है, डीकम्पनसेटेड है। कौन सा ये, डीकम्पनसेटेड। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन, जो नेक्स्ट पार्ट है वो आपको जल्दी मिल जाएगा। Which of the following option correctly define the full form of Amrit scheme launched in India provide affordable drugs for cancer and heart disease. जो भी ड्रग्स यानी जो कैंसर और हार्ट डिजीज है उसके लिए एक अमृत स्कीम चलाई गई है, लॉन्च की गई है भारत के अंदर, जिससे जो भी अफोर्डेबल ड्रग्स है वो सभी को प्रोवाइड करवाई जा सके। अब आपको ये पूछा गया जो अमृत स्कीम है इसमें अमृत का मतलब क्या है। दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था option first, affordable medicine and reliable implants for treatment. आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन फर्स्ट। अमृत स्कीम में अमृत का मतलब होता है affordable medicine and reliable sorry reliable implants for treatment. तो दोस्तों ये थे अपने 50 क्वेश्चंस, सभी क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको बता दिए हैं। आप भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कितने क्या क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं। बाकी जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। Thank you so very much.